असलाम उलेकुम फ्रेंड यह फूड कलब है एमद पूल शरक्या यहां पे पंप भी है पिटोल पंप इसको बोलते हैं पिटोल पंप तेक है ना शादी हाल भी है मेरज तेक है ना और रेस्टोरेंट भी है और चोटा मोटा पार्क भी है जो बच्छों के लिए जो यहां पे बच्छों के लिए टक शाप भी मनी होई है आप इस देख रहे हैं आप लोग यह इनकी स्टैंड है गार्णी ठहराने के लिए और यह सामने इनकी शॉप है यहां पे हाद्चीज मिल जाती है काने पीने की और और यह है इनका रेस्टोरेंट यहां पे बच्छों के जूले भी है और बैटने की अच्छी जगाह भी है और खाना भी इनका अच्छा होता है अब जब भी कभी है अमदपुर में तो यहां पे लाजमी चक्का लगाईएगा इसको फूड कलब कहते हैं और यह बच्छों के जूले हैं और हां यहां पे डैवो का टर्मिनल भी है यह नीचे लॉन बना हुआ है यह इस कलोन है देख रहे हैं आप सो सब लोग यह पी कोक है यह एक कुछ बनाई हुए है और यहां पेन का मैरेज सिस्टम है शादी हाल बहुर अच्छा इनकी शैटेल है आप देख सकते हैं मात पूं इनका मैरेज हाल दिखाता हूं यह फूड कलब इसको बोलती है और हां मैरेज हाल का नाम है शैन्शा नहीं सोरी शाजा जहां जो खुद को भूल गया सोरी तो इसका नाम है शाजा शाजा जहां और यह इनका मैरेज हाल है कि देख रहे हैं आप लोग अभी तो इसकत चैद बांद नी पड़ा होगा नहीं ओपन है अंदर से दिखा दे तो आप लोगों को लेकर नंदेर होगा लाइट फगहरा नहीं है कि देख रहे हैं आप लोग जब लाइटेंग वगए रहा होती हो तो अच्छा एक सिस्टम बांद जाते हैं इनका खुबसूरत आप लोगों की तरह जैसके आप लोग फ्रेंड आप खुबसूरत लोग हो तो एक चोटा सा सीटी है एमादपूर उसमें अच्छा इन्होंने बनाई हो यह सिस्टम अगयरा सब कुछ खुबसूरत अभी तो इनने कोई प्रोग्राम नहीं बनाया हो ना इसलिए बंद पड़ा है और हां यह हमारे एमादपूर में हैं जिसको बोलती है नदेरा नबाप स कि अनकी मस्चेद है और और दूसरा मैं आपको दिखाऊओ इस तरह को औरूंगा मैं कल आप लोग आप लोगो कर दिर्माप सहाब कर दिखाऊंगा को चैल्ला ड्रियावार भी दिखाऊओंगा और आ उनकी जो मसाजद हैं वो भी दिखाऊऊँगा और सहभा कराम की जो है ठीकíb न दियर कर यह से इसके बहर जाने के रास्ट कि चोटा से हुसर ऐा है लेकिन फिर बनाय है वे साफ सुत्र है ऐना महुल बनाय हो आधा केमत पूर एक ससील है और 6 ते ही यह अच्छा कि यह स्ट्यzenich लिए से हर्म melu ws यह सीटी है उसके लिया से अच्छा है यह मस्जिद है प्यारी बनी हुए माशा अल्ला अल्ला के घार तो सब प्यारे होती है और यह पांप बना हुआ है और यह डेवो का टेर्मिनल बना हुआ है देखें आप लोग कि सामने बाइपास मोटर वे अब हम वापस के तरफ जा रहे हैं मोटर वे पे और यहां से मैं सीदा घर जोंगा क्योंकि मैं अभी ही आया हूं जौब से तो मैंने सुचा आप लोगों को यह विजट करा दों फूट कलब का जब कभी हैं तो फूट कलब आपाएं बावलपू तो यहां पर स्टेक करें इसकी बेहर के लोकेशन है तो के साथ है तो सामने नजैंब और यह एमदपूद शेह के तरफ देख रहे हैं इमदपूद शरक्या और बावलपूर के लिए यहां तानन ओता है